हे गाइस, अभी आप लोगों को एक बहुत छोटा सा pharma शेयर बताने वाला हूं जो बहुत छोटा था, आज के डेट में वो इतना बड़ा प्रॉफिट दे रहा है कि आप सोच भी नहीं सकते। कितने बार bonus दिया है? सेवन टाइम। सेवन टाइम उसने जो है bonus दिया। सोचिए अगर कोई कंपनी आपको टू या थ्री टाइम भी अगर आपको bonus दे देता है तो आप बहुत ज़्यादा लकी हो, लेकिन मोर देन सेवन टाइम इसने जो है bonus दिया है। और डिविडेंड की अगर हम बात करते हैं तो ट्वेंटी टू टाइम, मतलब ट्वेंटी टू टाइम इसने जो है डिविडेंड दिया। तो सोच सकते हैं केवल डिविडेंड से ही आपको इतना बड़ा प्रॉफिट मिल चुका होगा कि आपको शेयर प्राइस ऊपर जा रहा नीचे जा रहा, उससे आपको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा होगा। आज स्टॉक के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, ये बड़े-बड़े दिग्गज लोगों के पोर्टफोलियो में बसता है, मतलब जैसे कि राकेश झुनझुनवाला बोल सकते हो, हाँ उनके पोर्टफोलियो में भी काफ़ी ज़्यादा है। अभी देखिए ये जो शेयर का प्राइस अभी चल रहा है केवल सेवन हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीज़ है। अब बहुत सारे लोग ऐसे भी बोलेंगे भाई ये तो बहुत महंगा है, मैं नहीं खरीद पाऊँगा ऐसे वैसे, लेकिन कुछ लोगों ने बोला था गलत है, ये है वो। देखिए बहुत सारे लोग हैं जो नेगेटिव कमेंट करते हैं, लेकिन हमें उनकी तरफ नहीं देखना। वो क्या करते हैं, आज कमेंट कर दिए कल वो गायब भी हो सकते हैं, उनसे कोई मतलब नहीं। तो जब 400 पे बनाया गया था वहाँ भी आपको केवल एक सप्ते पहले कुछ गया था, यहाँ पर हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ के आसपास बनाया गया था, तो वहाँ से भी अगर आप खरीदते हो तो आपको अच्छा प्रॉफिट होगा। तो आप बोलेंगे भाई अब ये टाइम है, मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये कंपनी शायद एक बहुत बड़ा कमाल कर सकती है कुछ दिनों के अंदर ही, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये जो कंपनी का नाम है सिप्ला, टू लॉन्च फेविपिराविर, ठीक है, ड्रग फॉर कोविड नाइन्टीन। यहाँ पर देखिए कोरोना वायरस के लिए जो है ट्रीटमेंट के लिए यहाँ पर जो है एक लॉन्च करने वाला था फेविपिराविर करके एक ड्रग, ठीक है, एक मेडिसिन लॉन्च करने वाला था। ये एक कोई ऐसा नहीं है कि कोविड नाइन्टीन को आपको पूरा ठीक कर देने के लिए, ठीक है, ये क्रिटिकल सिचुएशन के लिए यूज़ करने के लिए था। हो सकता है यहाँ पर एक यहाँ पर दावा भी किया जा रहा था कि जो सिप्ला है सिप्ला है वो कोविड नाइन्टीन लॉन्च भी कर सकता है। अभी बहुत सारे लोग बोलेंगे कि ये गलत है, हाँ मुझे भी लगता है ये गलत है, लेकिन आपको देखना चाहिए अगर ये कंपनी, अगर ये मान लेते हैं क्रिटिकल सिचुएशन में भी काम करने के लिए अगर ये मेडिसिन लॉन्च कर देती है तो इसका शेयर का प्राइस आसमान में जाना स्टार्ट हो जाएगा। अब देखिए कुछ लोग ऐसे भी बोलेंगे, कुछ लोग ऐसे भी बोलेंगे कि भाई ग्लेनमार्क pharma का तो ऊपर गया था वो वापस से नीचे आ गया। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ग्लेनमार्क का जो शेयर प्राइस है और सिप्ला का जो शेयर प्राइस है वो टोटली अपोजिट है और टोटली डिफरेंट है। ये दोनों को हम मैच नहीं कर सकते। अगर हम ग्लेनमार्क pharma के बारे में देखें तो ये स्टॉक भी अच्छा था, लेकिन देखिए ये कितने में मिलता था, लगभग एट रुपीज़ के आसपास, और धीरे धीरे इसने भी आसमान छुआ, ठीक है, थाउजेंड रुपीज़ के आसपास ये भी गया था, लेकिन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास से यहाँ पर देख सकते हैं ये इक्वल हो चुका। अब ये गिर चुका है, स्टॉक पूरा गिर चुका है, इस वजह से ये स्टॉक पूरा गिर चुका। लेकिन अगर हम सिप्ला की बात करते हैं तो ये एक बहुत अच्छी कंपनी है और बड़ी कंपनी भी है। ये ऐसी कंपनी है जिन्होंने लोगों को बहुत बड़ा जो है प्रॉफिट निकाल के दिया था। देखिए ये कंपनी आज तक आपको लॉस नहीं दी। हाँ अगर ये गिरावट आती है, ये कंपनी पे अगर गिरावट आती है बाई चांस, तो आपको इस कंपनी को खरीदना है। सोचिए जिसके पास bonus देने की ताकत हो और डिविडेंड तो आपको ऐसे ही देता रहेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, वो शेयर का प्राइस कैसे गिर सकता है अगर कंपनी में प्रॉफिट भी हो रहा हो तो। और निफ्टी को अगर अभी कोई ऊपर लेके जाता है तो वो कंपनी कौन लेके जाता है, pharma या केमिकल सेक्टर या आईटी सेक्टर ही ऊपर लेके जाते हैं।
तो यहाँ पर मैं आपको डिविडेंड दिखा देता हूँ कि कंपनी मतलब टाइम से आपको डिविडेंड देती है कि नहीं, ठीक है। सिप्ला है, नीचे इसका शेयर का प्राइस भी चल रहा है, अब नीचे में आपको डिविडेंड दिखाया जाएगा, आप काउंट करते जाइएगा, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए आपको डिविडेंड परसेंट बताया जाएगा, यहाँ पर आपको डिविडेंड परसेंट बताया जाएगा, जिससे आपको ईजिली होगा फाइंड आउट करने में। अब नीचे देखते जाइए डिविडेंड ये कंपनी कितनी बार दी है। देखिए डिविडेंड देने में ये कंपनी बहुत आगे है और बहुत अच्छा आपको डिविडेंड भी देती है। अब चेक कर लेते हैं bonus के बारे में, ठीक है। अब bonus के बारे में देखते हैं। देखिए bonus देने में भी ये कंपनी बहुत आगे है। यहाँ पर देख लीजिए आपको bonus बताया जा रहा, जिससे आपको पता चल रहा है कि कंपनी ने कितना रेशियो में आपको जो है bonus दिया है, ठीक है। bonus भी कंपनी ने काफ़ी अच्छा दिया है यहाँ पर अगर आप देखोगे। लीजिए ऐसे अगर मैं आपको करके दिखाऊं तो सही से दिखाई देगा। तो देख सकते हैं bonus देने में भी कंपनी बहुत आगे है। तो ऐसी कंपनी में अगर आप इन्वेस्ट करोगे, देखिए अगर आप pharma सेक्टर में ढूंढना चाहते हो अच्छी कंपनी में, तो या तो आप लैब वाले में चले जाओ, या तो pharma में अगर आप जाना चाहते हो तो या ऐसी कंपनी में आ जाओ। देखिए अगर लैब वाले में जाना चाहते हो तो कैपलिन लेबोरेटरीज के पीछे जा सकते हो, और एक कंपनी जो आ रहा था लॉरस लैब के पीछे जा सकते हो, डॉक्टर रेड्डी लैब के मतलब डॉक्टर रेड्डी के पीछे जा सकते हो। ये जो अच्छी अच्छी कंपनियाँ हैं इसके पीछे जा सकते हो। और देखिए कंपनी में सबसे मेन चीज़ क्या होता है, अर्निंग पर शेयर। देखिए अगर अर्निंग पर शेयर अगर कंपनी का इंक्रीज हो रहा है, देखिए लॉरस लैब का जो है ट्वेंटी परसेंट का उसमें जो है अपर सर्किट देखने को मिला, ट्वेंटी परसेंट अपर सर्किट देखने को मिला, और जिनके पास एक स्टॉक है उनको फाइव स्टॉक मिलेगा, ठीक है। ये क्या किया जा रहा है, स्प्लिट किया जा रहा है। और इस क्वार्टर में आपने एक चीज़ चेक किया, यहाँ पर क्या बताया जा रहा था कि अर्निंग पर शेयर को इंक्रीज किया जाएगा। क्यों इंक्रीज किया जाएगा? क्योंकि कंपनी का जो प्रॉफिट है बहुत अच्छा आया है, जिस वजह से। उसी तरीके से यहाँ पर देखिए इसका जो अर्निंग पर शेयर है पहले एट हुआ करता था, फिर नाइन हुआ, फिर थर्टीन हुआ, इलेवन हुआ। अगर अभी अब फाइनली अगर हम देखना चाहते हो तो कितना यहाँ पर देख सकते हैं, लगभग ट्वेंटी के आसपास है, ट्वेंटी के आसपास। तो ये कंपनी भी अपना अर्निंग पर शेयर इंक्रीज कर रही है। अगर आप देखना चाहते हो pharma सेक्टर की, अगर आप देखना चाहते हो कि कितना ज़्यादा ये प्रॉफिट दे सकता है, तो देखिए आज जाके आप एनएससी के वेबसाइट में देखिए सन pharma में कितना लगभग फाइव परसेंट का तेजी है, और ये निफ्टी फिफ्टी का टॉप गेनर है। टॉप गेनर में से डॉक्टर रेड्डी का बात छोड़िए, इसका बाद तो देखिए दो दिन तक ये जो है दस दस परसेंट का जो है अपर सर्किट मारते जा रहा था, मारते जा रहा था। सिप्ला जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, अरबिंदो pharma के बारे में देखिए ये जो है इसका रिजल्ट आया है, इसमें आपको जो है थर्टीन टू फोर्टीन परसेंट का आपको तेजी देखने को मिला है। और देखिए जितने भी अगर आप देख लो pharma सेक्टर वाले सारे बेस्ट है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ इसका भी आने वाले क्वार्टर रिजल्ट में, अभी आने वाले क्वार्टर रिजल्ट में अगर ये देखोगे तो इसका भी रिजल्ट आता है तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट दे देगा। और देखिए ये स्टॉक तो पहले से ही चलता जा रहा है। और यहाँ पर देख लीजिए लगभग मैंने कुछ दिन पहले ही वीडियो बनाया था, ये देखिए आपके सामने, और ये डेट रहा आपके सामने, परफेक्ट व्यू ऑफ Market में आपको बताया गया था, ठीक है। ये देखिए सिक्स हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज़ में बताया गया था, केवल एक सप्ताह की बात है, सिक्स हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज़ में बताया गया था सिप्ला, ठीक है। दोनों जगह देख लीजिए, यहाँ पर भी यहाँ पर भी सिप्ला बताया जा रहा है। आज के रेट में कितना है, सेवन हंड्रेड थर्टी रुपीज़ से ऊपर चल रहा, मतलब अच्छा खासा आप लोगों को रिटर्न दिया, वो भी कुछ दिनों के अंदर। और जो वीडियो मैंने 400 में बताया था सिप्ला को मैंने जो है फर्स्ट टाइम 400 में खरीदने के लिए बोला था फर्स्ट टाइम। अगर आप उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक चाहते हो तो वो भी मैं आपको डाल दूंगा, उसमें दिक्कत कोई बात नहीं, मुझे बस थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा, लेकिन मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ला के दे दूंगा। आज के डेट में ये स्टॉक का जो प्राइस है आपके सामने कितना अच्छा आपको प्रॉफिट दे रहा है, यहाँ पर देख लीजिए seven hundred twenty one rupees, six hundred sixty eight rupees पे आपको बोला था। तो देखिए आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है, बस आपको अच्छे स्टॉक में आपको पैसा लगाना और कुछ नहीं। देखिए आपको जब मैं कोई भी स्टॉक बताता हूँ तो एक जो बड़े मतलब बिग साइज़ के स्टॉक होते हैं जो फोर हंड्रेड, फाइव हंड्रेड के होते हैं, और दूसरे जो होते हैं टेन रुपीज़ के होते हैं, फिफ्टी रुपीज़ के होते हैं, हंड्रेड रुपीज़ के होते हैं, तो लोग इसको खरीदना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें हम क्वांटिटी ज़्यादा खरीद सकते हैं। ऐसा नहीं, अगर आप बड़े स्टॉक को भी खरीदोगे ना तो यहाँ पर भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। अब छोटे वाले स्टॉक आपको फंसा देते हैं, फिर बोलते हैं कि भाई आप लॉस दे रहे हैं, ये दे रहे हो। अब देखिए अच्छे स्टॉक में पैसा लगाओगे तो ये क्या होता है कि आपको जल्दी प्रॉफिट भी निकाल के दे देगा। और अगर आप देखना चाहते हो सिप्ला कभी भी अपने इंट्रेंसिक वैल्यू से नीचे नहीं आया, कभी भी। लोग बस सोचते रह गए कि कभी ये इंट्रेंसिक वैल्यू से नीचे आएगा और मुझे खरीदने का मौका मिलेगा। ये देखिए ये आपको इंट्रेंसिक वैल्यू आपको देखने को मिल रहा है, उसके बाद आपको ये बुक वैल्यू है, उसके बाद ये प्राइस है। यहाँ ये देखिए प्राइस, ये कभी भी अपने इंट्रेंसिक वैल्यू के ऊपर ही चलता आज तक। यहाँ देख सकते हैं अभी तक मतलब ये स्टॉक जो है नीचे नहीं आया, ये कभी भी ऊपर चलता रहा। अगर आप बोलो कि भाई ये इंट्रेंसिक वैल्यू के ऊपर चल रहा है तो ये आपको बहुत महंगे वैल्यूएशन पर मिलेगा, ऐसा नहीं होता। अगर आप इंडिया मार्ट को देख लो, डी मार्ट को देख लो, और उसके बाद से बजाज फाइनेंस को देख लो, बजाज फाइनेंस को देख लो, H D F C A M C को देख लो, ये जितने सारे मैं आपको बता रहा हूँ जो दिग्गज हैं, बड़े बड़े स्टॉक है जिन्होंने लोगों को काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया और दे रहे हैं शायद, ठीक है। तो ये जितने भी स्टॉक है ना सब इंट्रेंसिक वैल्यू के ऊपर दौड़ रहे हैं। अब देखिए इंट्रेंसिक वैल्यू से नीचे है तो अच्छी बात है, लेकिन आपको केवल इंट्रेंसिक वैल्यू ही नहीं देखना, अर्निंग पर शेयर देखना है, रिटर्न ऑन इक्विटी देखना है, रिटर्न ऑन कैपिटल इंप्लॉयड देखना है, और ऊपर से जितना भी हो सकता है सेल्स देखना, कंपनी का सेल्स जिस तरीके से इंक्रीज होगा उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट होते हुए नजर आएगा। और अभी जो है देखिए ज़्यादातर जो है देखोगे तो pharma सेक्टर चल रहे हैं, लेबोरेटरीज चल रहे हैं, केमिकल चल रहे हैं, तो ऐसे स्टॉक पे अच्छे वाले कंपनी पे अगर आप फोकस करोगे ना तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। अगर देखिए आप, मैं आपको बोलूँगा आप अपने फाइनेंशियल एडवाइस से भी ज़रूर कंसल्ट कर लीजिए क्या सही है क्या गलत है, क्योंकि कोई भी इंसान हंड्रेड परसेंट सही नहीं हो सकता, इसलिए आप भी देख लीजिए। अब अगर आप शेयर मार्केट में बिल्कुल नए हो और आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में खोल सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको डीमेट अकाउंट फ्री में दिया जा रहा है तो अच्छी बात है, आपको नॉलेज भी मिल जाएगी और ऊपर से आपको डीमेट अकाउंट भी मिल जाएगा। वैसे भी एंजल जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ रहता है। या तो आप जीरोधा में अपना डीमेट अकाउंट ओपन कीजिए या तो एंजल में कीजिए, दोनों ही अच्छे, दोनों ही अच्छे हैं। अब यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है क्या नहीं खरीदना है, कितने प्राइस में खरीदना है कितने प्राइस में नहीं खरीदना है, किस टाइम में खरीदना है किस टाइम में नहीं खरीदना, और स्टॉप लॉस क्या रखना है। मतलब आपको क्या होगा, मार्केट में अगर ज़्यादा गिरेगा तो आप बच जाओगे, टारगेट क्या रखना है जिससे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाए, वो टाइम टू टाइम निकल जाओ। डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस बिल्कुल फ्री में ग्रुप में आपको ऐड कर दिया जाएगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लिया जाता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में ओपन कर सकते हो।